आज हम लोग क्लास टेन के भूगोल के पार्ट नंबर थ्री Jal Sansadhan के बारे में पढ़ेंगे। इस अध्याय में निम्नलिखित पॉइंट्स हैं, जैसे जल, जल क्या है, उसके बाद बांध, उसके बाद बहुउद्देशीय परियोजनाएँ, बहुउद्देशीय परियोजनाएं में जैसे बहुउद्देशीय नदी परियोजनाओं के उद्देश्य, बहुउद्देशीय नदी परियोजनाओं की खामियां, बहुउद्देशीय नदी परियोजनाओं के विरोध में आंदोलन। उसके बाद हम पढ़ेंगे वर्षा जल संग्रहण कैसे करते हैं। तो सबसे पहले हम जल के बारे में जानते हैं। हम जानते हैं कि जल हमारा जो मूलभूत ज़रूरत है उनमें से आता है, जल के बिना जीवन नहीं है। तो इसके बारे में हम पढ़ते हैं। जल एक नवीनीकरणीय जैविक संसाधन है। हाँ, सही बात है, क्योंकि जल का रिसाइकिल होता है। अगर जल हम यूज करते हैं वाष्प के द्वारा ऊपर उड़ जाता है और बादल बन के फिर से बरसता है, यानी जल घूमता रहता है। ठीक है। दूसरा है, पृथ्वी का तीन चौथाई भाग जल से घिरा है, परंतु इसमें प्रयोग लाने वाले जैव अलवणीय जल का अनुपात बहुत कम है। सही बात। हम जानते हैं कि जल दो तरह का है, लवणीय और अलवणीय। लवणीय उसको बोलते हैं जिसमें लवण की मात्रा मिलता है, अर्थात खारा जल जो समुद्रों से में प्राप्त होता है। ये हमारे प्रयोग के लिए यानी घरेलू कार्यों के लिए या पीने के लिए उपयोग में नहीं ला सकते हैं इसको हम। परंतु अलवणीय जल जिसमें जल लवण की मात्रा बहुत कम ही रहता है या ना के मात्रा रहता है, जिसका प्रयोग हम लोग पीने में, घरेलू कार्यों में, सिंचाई में इत्यादि में करते हैं। विश्व में जल के कुल आयतन का छियानवे पॉइंट फाइव प्रतिशत भाग महासागरों में पाया जाता है और केवल टू पॉइंट फाइव प्रतिशत अलवणीय जल है। भारत विश्व की वृष्टि का चार प्रतिशत हिस्सा प्राप्त करता है और प्रति व्यक्ति वर्ष जल उपलब्धता के संदर्भ में विश्व में इसका एक सौ तैंतीसवां स्थान है। पूर्व सूचना के अनुसार 2025 तक भारत का बड़ा हिस्सा विश्व के अन्य देशों और क्षेत्रों की तरह जल की नितांत कमी महसूस करेगा। हम जान रहे हैं कि जल का जो अत्यधिक प्रयोग हो रहा है, दोहन हो रहा है, उसके कारण जल का भूमिगत जल जो है वो धीरे-धीरे अंदर की ओर जाते जा रहा है, यानी उसका तल लेवल नीचे की ओर घिसकता जा रहा है।
जल दुर्लभता और जल संरक्षण एवं प्रबंधन की आवश्यकता क्यों है, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। फर्स्ट पढ़ते हैं जल दुर्लभता क्या है। जल की दुर्लभता उसके बढ़ते मांगों की तुलना में उपलब्धता की कमी के फलस्वरूप उत्पन्न होते हैं। दुर्लभता मतलब हम जानते हैं कि ये दुर्लभ जो खोजने पर मिलता है, तो जल की दुर्लभता तभी होगा जब हम मांग करते हैं बट उपलब्ध नहीं रहता है। तो जल दुर्लभता के क्या कारण है, क्यों जल दुर्लभता हमें महसूस हो रहा है? या अति शोषण, क्योंकि जल का लोग अत्यधिक, भूमिगत जल का अत्यधिक बाहर निकाल रहे हैं और यूज कर रहे हैं, जिससे भूमिगत जल का स्तर नीचे चल जा रहा है। दूसरा कारण है अत्यधिक प्रयोग। हाँ, हम देख रहे हैं कि दिन ब दिन लोग अत्यधिक जल का प्रयोग करते जा रहे हैं और समाज के विभिन्न वर्गों में जल का असमान वितरण। सही बात, कुछ लोग को जल बहुत आसान से प्राप्त हो जाता है और उसे बहुत मात्रा में प्राप्त हो जाता है, लेकिन कुछ लोगों को जल दुर्लभता, जल की दुर्लभता महसूस होने लगता है क्योंकि वहाँ पर जल मिलता ही नहीं है, उसे बहुत दूर दूर जाकर पानी अपने लिए प्रबंध करना पड़ता है। साथ ही साथ इसका मुख्य कारण है अधिक जनसंख्या। अधिक जनसंख्या बढ़ने के कारण अधिक जल का उपयोग हो रहा है, जिसके कारण हमारा पृथ्वी का जल स्तर धीरे धीरे नीचे चला जा रहा है। चलिए ठीक, अब इसका जल का भंडारण हम कैसे करते हैं उसके बारे में हम पढ़ेंगे। सबसे पहला बांध। बांध के बारे में जानते हैं। बांध बहते जल को रोकने, दिशा देने या बहाव कम करने के लिए खड़ी की गई बाधा है, जो आमतौर पर जलाशय, झील अथवा जलभरण बनाती है। अब हम पढ़ेंगे बांध को ही बहुउद्देशीय नदी परियोजना, बहुउद्देशीय परियोजना क्यों कहते हैं। हम जानते हैं कि अगर नदी में बांध बांधा जाता है तो उसका प्रयोग बहुत सारे उद्देश्यों के लिए किया जाता है, इसलिए उसे हम बहुउद्देशीय परियोजना भी कहते हैं। बांधों को बहुउद्देशीय परियोजना भी कहा जाता है, जहां एकत्रित जल के अनेकों उपयोग समन्वित होते हैं। उदाहरण के तौर पर सतलज ब्यास बेसिन में भाखड़ा नांगल परियोजना जल विद्युत उत्पादन और सिंचाई दोनों के काम में आती है। बहुउद्देशीय नदी परियोजनाओं के फायदे हम आज जानेंगे कि क्या-क्या उनके फायदे हैं। पहला, विद्युत उत्पादन। हम बहुउद्देशीय नदी परियोजनाओं बांध जब बांधते हैं तो उससे हम जल विद्युत उत्पादन कर सकते हैं। दूसरा, ये सिंचाई के काम में आता है। इस पानी को हम दूर दूर तक नहर के माध्यम से, कैनल के माध्यम से ले जा सकते हैं और सिंचाई कर सकते हैं। तीसरा, घरेलू और औद्योगिक उपयोग के लिए जलापूर्ति। हम जानते हैं कि जहाँ डैम बांधा जाता है, बांध बांधा जाता है, वहाँ से जल का सप्लाई विभिन्न शहरों में एवं विभिन्न उद्योगों में किया जाता है। अगला है बाढ़ नियंत्रण, इससे अगर नदी में बाढ़ आते हैं तो उस जल को ये बाँध रोक लेती है और आगे इस जल को एक सीमित मात्रा में छोड़ती है, जिससे आगे बाढ़ आने का संभावना थोड़ा रुक जाता है, बाढ़ का नियंत्रण हो जाता है। उसके बाद यह मनोरंजन, हम जानते हैं कि जहाँ पर ये नदियाँ बांधी जाती है वहाँ पर एक दर्शनीय माहौल बन जाता है, जिससे लोग वहाँ पर पर्यटक के रूप में बहुत सारे लोग जाते हैं और मनोरंजन करते हैं। साथ ही साथ आंतरिक नौचालन, वहाँ पर नौका का भी चालन होता है, जिससे लोग अपने एक मनोरंजन के साधन के रूप में प्रयोग करते हैं। साथ ही साथ उस बड़े जहाँ पानी बाँध बांधा जाता है, बड़े बृहत मात्रा में पानी रहने के कारण वहाँ पर मछली पालन का भी कार्य किया जाता है। तो हम इतने सारे फायदे देख लिए बहुउद्देशीय नदी परियोजनाओं से। बहुउद्देशीय नदी परियोजनाओं से फायदे के साथ साथ हानियाँ भी बहुत सारे हैं। जैसे हम पढ़ेंगे, नदियों पर बाँध बनाने और उनका बहाव नियंत्रित करने से उनका प्राकृतिक बहाव अवरुद्ध होता है, जिसके कारण तलछट बहाव कम हो जाता है। हम जानते हैं कि पानी में, पानी के साथ साथ कुछ तलछट यानी कचड़े भी बहते हैं, बहुत सारे घास फूस भी बहते हैं, जो बाँध बाँध देने से वे वहीं पर जमा हो जाते हैं और आगे की ओर नहीं जाते। इससे क्या घाटा है? इससे ये घाटा है कि आगे जो जीव जंतु, जलीय जीव रहते हैं, उनको पर्याप्त रूप से खाना नहीं मिल पाता, क्योंकि वह उन्हीं तलछटों के पर निर्भर रहते हैं। इससे पहला नुकसान है। दूसरा नुकसान है कि बाढ़ के मैदान में बनाए जाने वाले जलाशयों द्वारा वहाँ मौजूद वनस्पति और मिट्टियाँ जल में डूब जाती है, जो कालांतर में अपघटित हो जाती है। हम जानते हैं कि जहाँ पर डैम बनाया जाता है, पहले वो क्षेत्र सूखा रहता है, जिसके कारण वहाँ बहुत सारे पेड़ पौधे रहते हैं। जब ये बाँध बाँध दिया जाता है तो बहुत बृहत मात्रा में पानी भर जाता है, जिससे वहाँ पर उपस्थित जो भी वनस्पति है वो धीरे धीरे अपघटित होने लगते हैं पानी से और ख़त्म हो जाते हैं। ठीक है, आगे पढ़ेंगे, स्थानीय समुदायों के बृहत स्तर पर विस्थापन का कारण भी है। सही बात है कि जिस क्षेत्र में ये बाँध बनाया जाता है वो एक बृहत क्षेत्र को ऑक्यूपाई कर लेता है, जिससे वहाँ पर रहने वाले लोगों को विस्थापित होना पड़ता है। ये हमारे देश या जहाँ भी बाँध बनते हैं इसके लिए गंभीर समस्या है। आगे पढ़ते हैं, इसके कारण भूमि निम्नीकरण की भी समस्या बढ़ जाती है। सही बात है, क्योंकि उस क्षेत्र में अगर जलमग्न हो जाता है तो उस क्षेत्र हमारे लिए उपयोग के लिए फिर नहीं बच जाता है। आगे पढ़ते हैं, बहु बहुउद्देशीय योजनाओं के कारण भूकंप की समस्या भी बढ़ जाती है।
सॉरी, भूकंप की संभावना भी बढ़ जाती है। साथ ही साथ अत्यधिक जल के उपयोग से जल जनित बीमारियाँ, फसलों में कीटाणु जनित बीमारियाँ और प्रदूषण फैलते हैं। तो हम बहुउद्देशीय परियोजनाओं में इतने सारे हानियाँ देखें। आगे हम पढ़ते हैं बहुउद्देशीय नदी परियोजनाओं के विरोध में आंदोलन। जब जब कहीं भी बहुउद्देशीय नदी परियोजनाएँ बनाए गए हैं, वहाँ पर खासकर स्थानीय लोगों ने उसका जमकर विरोध किया, क्योंकि उन लोगों को वहाँ से विस्थापित होना पड़ता था। तो इसका हम एक दो चार उदाहरण देखेंगे। बहुउद्देशीय नदी परियोजनाओं और बड़े बाँध नए सामाजिक आंदोलनों जैसे नर्मदा बचाओ आंदोलन और टिहरी बाँध आंदोलन के कारण बन गए हैं। इन परियोजनाओं का विरोध मुख्य रूप से स्थानीय समुदाय के बृहत स्तर पर विस्थापन के कारण है। सही बात है। बहुउद्देशीय नदी परियोजनाओं के लागत और लाभ के बंटवारे को लेकर अंतर्राज्यीय झगड़े आम होते जा रहे हैं। जहाँ जहाँ बाँध बने हैं दो राज्यों के बीच में, वहाँ पर हमेशा देखा जाता है कि दो राज्यों में लड़ाइयाँ होती रहती पानी के लिए, फ़ायदे के लिए। जैसे इसके खास एक उदाहरण देते हैं हम, मेटूर डैम, जो कर्नाटका और तमिलनाडु के बॉर्डर में बनाया गया। इन दोनों राज्यों के बीच जल को लेकर हमेशा लड़ाई होती रहती है। आगे पढ़ेंगे वर्षा जल संग्रहण। हाँ, हम वर्षा जल संग्रहण का तात्पर्य है कि हम धरातल पर गिरने वाले वर्षा के बूंदों को संचय का उपयोग करने की प्रक्रिया को वर्षा जल संग्रहण कहते हैं। यानी जो बारिश होता है उस पानी को हम कैसे इकट्ठा करें, इस प्रक्रिया को वर्षा जल संग्रहण कहते हैं। तो विभिन्न जगहों पर विभिन्न तरीके से इसका उपयोग किया, संग्रह किया जाता है। जैसे पहाड़ी और पर्वतीय क्षेत्रों में लोगों ने गुल अथवा कुल यानी बाँस जैसी कुछ वाहिकाएँ नदी की धारा का रास्ता बदलकर खेतों की सिंचाई के लिए बनाती है। यानी नदी में जो बारिश के टाइम पे पानी बहती है उसको डंडे या बाँस जैसे गुल या कुल जैसे वाहिकाएँ लेकर उसको पानी को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं खेतों की तरफ। राजस्थान में पीने का जल एकत्रित करने के लिए छत वर्षा जल संग्रहण का तरीका है। वहाँ पर छत में जो बारिश होती है उसको एक पाइप के ज़रिए ज़मीन पे नीचे एक टैंक में उसको भर दिया, जब पानी भर दिया जाता है, जब पानी गिरती है तो पाइप के ज़रिए वो टैंक में जमा हो जाता है और जब पानी वर्षा का दौर चला जाता है तो उस समय लोग वो पानी को अपने घरेलू प्रयोग जानवरों के लिए या नहाने धोने के रूप में करते हैं। आगे पढ़ेंगे पश्चिम बंगाल के मैदान। पश्चिम बंगाल में बाढ़ के मैदान में लोग अपने खेतों की सिंचाई के लिए बाढ़ जल वाहिकाएँ बनाते हैं। वहाँ पर लोग क्या करते हैं, छोटे छोटे नलियाँ बना देते हैं। जब नदियों में भारी बारिश होती है और बाढ़ जैसी समस्या उत्पन्न होने लगती है, उस समय वो लेवल पानी के ऊपर होने से उस नलियों में पानी बहने लगते हैं और खेतों तक पहुँच जाते हैं, जिससे वहाँ पर लोग खेती कर लेते हैं। आगे पढ़ते हैं अर्ध शुष्क तथा शुष्क क्षेत्रों में वर्षा जल एकत्रित करने के लिए गड्ढे बनाए जाते हैं ताकि मृदा को सिंचित किया जा सके और संरक्षित जल को खेती के उपयोग के में लाया जा सके। सही बात है। आगे पढ़ते हैं। राजस्थान के अर्ध शुष्क तथा शुष्क क्षेत्रों में लगभग हर घर में पीने का पानी संग्रहित करने के लिए भूमिगत टैंक अथवा टाँका हुआ करते थे। हाँ, अभी भी है, पहले भी थे। ठीक है, आप बोलते टाँका कैसे काम करता? टाँका का मतलब एक स्टोर, पानी का स्टोर करने का एक तरीका। तो टाँका के लिए सबसे पहले ज़मीन में एक गड्ढा बना दिया जाता था और घर के छत को ढालूनुमा बनाया जाता था और जिसमें जब ढालूनुमा छत को एक पाइप से जोड़कर उस गड्ढे में, यानी जो टंकी बनाया था उसमें वो डाल दिया था। जब बारिश होती तो ढालूनुमा छत में गिरने से पानी पाइप के माध्यम से वो टंकी में चला जाता था और पानी भर जाता था। और जब ये पानी बारिश होना बंद हो जाता था तो इस जल का प्रयोग लोग अपने घरेलू कार्यों में करते थे। तो इस चैप्टर का लगभग हमने सारे पढ़ लिए, ठीक है। बाकी आप लोग बुक से देख लीजिएगा।